नमस्कार दोस्तों, आजकल आप लोग न्यूज़पेपर में काफ़ी ज़्यादा india china conflict के बारे में सुन रहे होंगे। यहाँ पर बॉर्डर पे इंडियन आर्मीज और चाइनीज़ आर्मी के बीच में काफ़ी सारे कन्फ्रंटेशन देखने को मिल रहे हैं। इसके अंदर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है जिसका नाम है Pangong Tso Lake का। आपको पता है कि ये जो लेक है ये आता है आपका Ladakh में, और यहाँ पर वाटर के अंदर जो लेक है आपका, वाटर बॉडी के अंदर यहाँ पर बोट्स के थ्रू काफ़ी ज़्यादा कन्फ्रंटेशन देखा जाता है दोनों आर्मीज के बीच में। तो ये कन्फ्रंटेशन होता क्या है, ये Pangong Tso Lake के अंदर के क्या इंपॉर्टेंस है इसका, काफ़ी कुछ जानने को है आज इस वीडियो में। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी ही, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं बाय सर्चिंग अंकित अग्रवाल ऑफिशियल। ध्यान रखिएगा इसमें 25,000 से ज़्यादा सब्सक्राइबर्स हैं, यही वाला चैनल ज्वाइन करिएगा। और अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका है, StudyIQ लाया है आपके लिए स्मार्ट कोर्सेज, जिसके थ्रू आप अपनी प्रिपरेशन और भी ज़्यादा अच्छे तरीके से कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं दोस्तों आपको इसकी जो लोकेशन है वो दिखाना चाहता हूँ। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो, ये है हमारा जम्मू कश्मीर और राइट साइड में जो Ladakh का यूनियन टेरिटरी है ये आप अच्छे से देख सकते हैं। इसको थोड़ा हम जूम इन करेंगे तो यहाँ पर आप लेह देख पाओगे और इसके जस्ट नीचे ये जो हेमिस नेशनल पार्क है जो कि आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इसकी लोकेशन ध्यान रखिएगा। और इसके जस्ट राइट साइड में आप देख पाएंगे कि ये Pangong Tso Lake है। ध्यान रखिएगा Pangong Tso Lake ये काफी लंबा लेक है और काफी बड़ा हिस्सा ये बेसिकली चाइनीज टेरिटरी के अंदर आता है। ऑल्दो ये जो आप लाइन देख रहे हो ये india क्लेम करता है कि ये हमारा लाइन है, लेकिन आपको याद होगा 1962 के वॉर में यहां पर हमने काफी बड़ा एरिया लूज किया था और इसकी वजह से और भी ज्यादा हिस्सा जो Pangong Tso Lake का है वो चाइनीज टेरिटरी के अंदर चला गया। तो यहां पर हम आते हैं अपने करंट न्यूज पर। यहां पर आप देख सकते हो Chinese bring more boats to lake in Ladakh, मतलब कि ये जो आपका Pangong Tso Lake, लेक है यहां पर चाइनीज आर्मी के द्वारा इस तरह के कई सारे बोट्स यहां पर लगातार लाए जा रहे हैं। इसके बारे में हम डिटेल से जानेंगे, लेकिन जल्दी से एक बार पैंगोंग सो के बारे में हम थोड़ा सा देख लेते हैं। सो का टिबेटियन लैंग्वेज में बेसिक मतलब होता है लेक, तो यहां पर पैंगोंग सो का बेसिक मतलब है जो लॉन्ग नैरो एलोंगेटेड लेक है ये है बेसिकली, और ये करीब 14,000 फीट के ऊपर है। आपको ध्यान रखना है ये लैंड लॉक्ड है, ऑब्वियस सी बात है। यहां पर जो पूरी साइज है इस लेक की वो है करीब 135 किलोमीटर लॉन्ग और इस समय india के कंट्रोल में जो हिस्सा है वो है जस्ट 45 किलोमीटर। मतलब मैं क्या कह रहा हूं आपसे कि india ने इस समय कितना हिस्सा कंट्रोल किया हुआ है, it is just 45 kilometre. Although यहां पर india और भी काफी बड़ा हिस्सा क्लेम करता है। नेक्स्ट यहां पर एक और इंपॉर्टेंट चीज आपके लिए जानना जरूरी है कि ये एक ब्रैकिश वाटर लेक है। अगर आपके exam में आता है कि Pangong Tso Lake क्या ये फ्रेश वाटर लेक है, जी नहीं, ये ब्रैकिश वाटर लेक है और इसकी वजह से विंटर के समय यहां पर फ्रीजिंग देखने को मिलती है। मतलब कि आपने जो मूवी देखी होगी थ्री इडियट्स में, तो वहां पर आपको वाटर दिख रहा होगा, लेकिन विंटर के समय ये पूरा फ्रीज हो जाता है, जम जाता है और इसमें आप खेल भी सकते हो। यहां पर इनफैक्ट आप गाड़ी भी चला सकते हैं इस लेक के ऊपर। तो इस तरह का पूरा सिचुएशन देखने को मिलता है। अब हम आते हैं इसके सिग्निफिकेंस के ऊपर। सबसे पहला सिग्निफिकेंस हम देखेंगे That is tactical significance. मतलब कि चाइनीज आर्मी के द्वारा अक्सर ये देखा गया है कि इस लेक के थ्रू वो काफी ज्यादा ऑफेंसिव प्ले करती है। मतलब कि यहां पर डायरेक्ट अटैक करना है अगर चाइनीज को तो वो इस लेक के थ्रू देखा गया है। एक होता है डिफेंसिव, मतलब कि हम डिफेंड करते हैं, लेकिन चाइनीज आर्मी के द्वारा डायरेक्टली अटैक किया जाता है इस लेक के थ्रू। और यहाँ पर indian army के द्वारा जो असेसमेंट है उसमें यह माना गया है कि अगर फ्यूचर में चाइनीज आर्मी यहाँ पर अटैक करती है india पर तो वो नॉर्थ और साउथ का जो रीजन है इस लेक का उसके थ्रू अटैक कर सकती है। इनफैक्ट आप 1962 का वॉर आपको याद होगा तो यहाँ पर china ने लॉन्च किया था जो पूरा अटैक वो इसी लेक के थ्रू किया था। यहाँ पर आपको याद होना चाहिए एक पास गुजरता है इस लेक के थ्रू जिसका नाम है रेजांगला। वहां पर हमारे एक बहुत बहादुर सिपाही मेजर शैतान सिंह उन उन्होंने चाइनीज आर्मी के खिलाफ लड़ते हुए अपनी यहाँ पर शहीद हो गए थे। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि china के द्वारा ये जो लेक है उसके उसके तरफ से काफ़ी ज़्यादा डायरेक्टली अटैक किया जाता है। नेक्स्ट अब हम आते हैं कनेक्टिविटी को लेकर। यहाँ पर china के द्वारा कई सालों से ये देखा गया है कि ये जो लेक का बैंक्स होते हैं, जैसे कि आप लेक देख रहे हो, इसके बैंक्स जो साइड में जो बैंक्स चलते हैं, यहाँ पर चाइनीज आर्मी के द्वारा कई सारे रोड बिल्ड किए गए हैं ताकि उनके जो मोटरेबल व्हीकल्स हैं, जितनी भी चीज़ें हैं वो यहाँ पर वो आराम से ला सकें। इनफैक्ट 1999 में आपको याद होगा जब हम पाकिस्तान के साथ युद्ध छेड़ा हुआ था हमारा, तो उस समय ऑपरेशन विजय के लिए यहाँ पर जो आर्मी यूनिट थी इस पैंगोंग लेक के पास, इसको हमने शिफ्ट कर दिया था कारगिल में। इसको देखते हुए यहाँ पर china ने अपॉर्चुनिटी को निभाया और करीब पांच किलोमीटर रोड हमारे इंडियन टेरिटरी के अंदर बना दिया था। मतलब कि china को जब भी मौका मिलता है यहाँ पर वो रोड बिल्ड करने की कोशिश करता है ताकि कभी भी जब वो चाहे तो यहाँ पर आराम से वो इस रीजन के अंदर आ सके। और इसकी वजह से आप कह सकते हैं कि china के द्वारा ये जो पूरा लेक है उसको बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी जाती है। नेक्स्ट इसमें एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, इसके बारे में आप सबको पता होना चाहिए, that is fingers in the lake. यहाँ पर क्या है कि जो लेक है, ये जो लेक आप देख रहे हो, इसके चारों तरफ यहाँ पर आपको बड़े माउंटेन्स देखने को मिलेंगे, जो बैरन माउंटेन्स हैं, बंजर, ठीक है। तो इसको बेसिकली कहा जाता है इन माउंटेन्स को चैंग चेनमो, ठीक है, जिसको हमारी आर्मी कहती है फिंगर्स के नाम पर। अब देखिए फिंगर्स क्यों कहा जाता है, पहले आप इस पूरे लेक को समझने की कोशिश करिए। तो जैसा कि आप यहां पर देख सकते हो, ये आपका वेस्टर्न पॉइंट हो गया और ये आपका ईस्टर्न पॉइंट हो गया। तो जो ईस्टर्न पॉइंट है आपका एंड है, ये china को बिलोंग करता है और वेस्टर्न वाला india को बिलोंग करता है। और ये जो आप बॉर्डर देख रहे हैं, ध्यान रखिएगा ये लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल नहीं है। लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल तो लगभग यहां से गुजरती है, क्योंकि 1962 के वॉर में हमने ये वाला जो पूरा एरिया था ये हमने लूज कर दिया, तो लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल इधर शिफ्ट हो गई। लेकिन हमारा अभी भी कहना है कि ये हमारा एक्चुअल लैंड बिलोंग करता है, लेकिन इस समय लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल यहां से करीब गुजरती है। लेकिन ये जो लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल है इसके ऊपर भी बहुत ज्यादा विवाद है india और china के बीच में।
अब इस पूरे मैप को और मैं थोड़ा सा जूम इन करूंगा, ये वाला जो हिस्सा आप देख रहे हो इसको मैं और थोड़ा जूम इन करूंगा, इसको ध्यान से समझने की कोशिश करिए। जैसा कि मैंने आपको बताया कि जो लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल है वो इधर से गुजरती है। एक्चुअल में जो हम क्लेम करते हैं वो तो ये वाला हिस्सा है राइट साइड में, लेकिन लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल ये आपकी इधर से गुजरती है। तो यहाँ पर ये वाला जो हिस्सा आप देख रहे हैं, ध्यान रखिएगा, ये आपको फिंगर टाइप का थोड़ा सा दिख रहा होगा। ये बेसिकली माउंटेन्स वाला थोड़ा रीजन है जो कि नकल टाइप का, आप नीचे जो फिगर देख रहे हो ना, आप अपने हाथ इस तरह करते हो तो ये जो नकल निकला होता है, ठीक है, इसी तरह का आपको ये शेप देखने को मिलेगा। तो टोटल यहां पर माना जाता है कि one two three four five six seven eight, eight यहां पर फिंगर्स हैं, ऐसा माना जाता है। और इस समय प्रेजेंट में अगर आप देखिए तो india यहां पर जो पोस्ट बनाकर रखा है अपना परमानेंट india का जो पोस्ट है वो फोर्थ वाले फिंगर पर है, india का जो पोस्ट है इस समय। और चाइनीज आर्मी के द्वारा जो पोस्ट बनाया गया है वो एट्थ वाले फिंगर पर है। मतलब ये चाइनीज का इधर एरिया हो गया पूरा और इधर india का ये पूरा एरिया हो गया। तो लेकिन ध्यान रखना है एक चीज, india क्या क्लेम करता है, india कहता है कि जो हमारा लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल है वो एट्थ वाले फिंगर से गुजरता है, ये एट्थ वाला जो नकल है ये फिंगर है यहां से गुजरता है। लेकिन चाइनीज आर्मी का कहना है कि जो लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल है वो एट्थ वाले से नहीं, ये आपका सेकेंड वाले फिंगर से गुजरता है, ये वाला जो नकल है इसकी वजह से। और ये इसकी वजह से ये जो पूरा हिस्सा बीच का हो गया, यहां पर हमेशा कन्फ्रंटेशन देखने को मिलती है वाटर के अंदर। इनफैक्ट मैं यहां पर आपको एक इंटरेस्टिंग चीज बताऊं, छह साल पहले china जब एंटर किया था इस वाटर बॉडी के थ्रू, तो यहां पर ये जो फोर्थ वाला फोर्थ वाला ये जो फिंगर है जहां पर हमारा परमानेंट पोस्ट है, यहां पर china ने एक परमानेंट कंस्ट्रक्शन अपना स्टार्ट कर दिया था, लेकिन india ने इसको ऑब्जेक्ट किया और इसको देखते हुए ये जो पूरा कंस्ट्रक्शन बिल्ड किया जा रहा था इसको डिमोलिश कर दिया india ने। फिर नेक्स्ट यहां पर इसी मंथ के शुरुआत में मैं आपको बताऊं, जब न्यूज आई थी कि india और चाइनीज आर्मी के बीच में यहां पर कन्फ्रंटेशन हुई है, तो ये फिफ्थ वाले फिंगर पर हुई है। तो अक्सर ध्यान रखिएगा ये one two three four five six seven eight जो है ये आपको पता होना चाहिए, तो फिफ्थ वाले पर हुआ था। लेकिन जस्ट दो तीन दिन पहले की बात है, यहां पर इंडियन सोल्जर्स को यहां पर चाइनीज आर्मी ने सेकेंड वाले नकल पर रोक दिया। मतलब मैंने आपको क्या बताया था, china क्या क्लेम करता है कि हमारी टेरिटरी जो लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल है वो सेकेंड वाले फिंगर से गुजरती है। तो ऑब्वियस सी बात है, मैंने आपको बताया था कि हमारा परमानेंट पोस्ट तो फोर्थ वाले फिंगर तक है, ऑल्दो हम क्लेम एट्थ तक करते हैं, लेकिन चाइनीज आर्मी ने रिसेंटली क्या किया कि indian army को सेकेंड वाले फिंगर के आगे जाने नहीं दिया और इसी की वजह से यहां पर eye ball to eye ball यहां पर डायरेक्ट कन्फ्रंटेशन दोनों आर्मीज के बीच में देखने को आपको मिलेगी। अब क्या होता है सोच के देखिए, यहां पर दोनों आर्मीज बोट के ऊपर हैं, यहां पर कन्फ्रंटेशन कैसे हो रहा है, कोई लैंड पर नहीं है ये चीज, ये हो रहा है बोट के ऊपर, यहां पर बोट के थ्रू जाया जाता है, नाव के थ्रू जाया जाता है। लेकिन क्या था कि कुछ साल पहले चाइनीज आर्मी काफ़ी ज़्यादा एडवांटेज पोजीशन में रहती थी क्योंकि उनके पास बहुत अच्छे सुपीरियर बोट्स हुआ करते थे। लेकिन आठ साल पहले की बात है कि india ने भी इस तरह के बढ़िया बोट, अच्छे बोट जिसका नाम है टैम्पा बोट जिसको हम कहते हैं, वो हमने भी परचेस कर लिया। तो आप देख सकते हैं ये वाला जो ऊपर का फिगर है, इस तरह से कन्फ्रंटेशन देखने को मिलती है, मतलब यहाँ पर एनिमी है और इसके चारों तरफ यहाँ पर उसको घेर लिया जाता है। तो यहाँ पर आठ साल पहले नीचे वाला जो फिगर है इसी को हम कहते हैं टैम्पा बोट्स, ये हमने परचेस किया था। और इसी के फ्रंट में आगे ये आप देख सकते हो राइट साइड में इस तरह के मशीन गन लगे हुए आपको इस बोट्स पे मिलेंगे। तो यहां पर क्या होता है कि जब भी किसी भी साइड के द्वारा कोई भी बोट्स भेजे जाते हैं, सपोज मैं कहता हूं कि यहां पर china ने अपना करीब चार बोट भेजा कन्फ्रंट करने के लिए, तो यहां पर इसको देखते हुए india भी क्या करता है, अपनी तरफ से चार बोट भेजता है और उसको वापस भेजने के लिए बोलता है। तो इस तरह की चीजें हमेशा देखने को मिलती हैं और दोनों लोग करीब 20 फीट अपार्ट पर रहते हैं। लेकिन सपोज इस समय जो सिचुएशन हुआ था बेसिकली वहां पर देखने को क्या मिलता है कि दोनों आमने सामने आ जाते हैं एक दूसरे के, और उस समय काफी ज्यादा टेंस माहौल हो जाता है दोनों आर्मीज के बीच में। अब इस समय सोचिए क्या होगा, अगर सपोज मैंने आपको बोला था यहां पर कि सेकंड वाले फिंगर के आगे indian army को जाने नहीं दिया जा रहा है, तो यहां पर indian army बेसिकली क्या करती है कि इस तरह से ये जो सर्कल आप देख रहे हो ना, यहां पर चाइनीज की बोट आ गई, तो indian army क्या करेगी, यहां पर राउंड लगाती है जिसको यहां पर बोला जाता है वर्लपूल। इस तरह की करंट क्रिएट हो जाता है, उसके चारों तरफ यहां पर indian army के बोट्स घूमने लगते हैं और एक करंट सा क्रिएट हो जाता है जिसकी वजह से वापस चाइनीज आर्मी को वापस जाना पड़ता है। तो अक्सर इस तरह के सिचुएशंस देखने को मिलते हैं। I hope कि मैं अपनी बात को आपको अच्छे से बता पाया कि ये फिंगर्स क्या हैं, किस तरह से कन्फ्रंटेशन होता है। आखिरी में आपके लिए एक सवाल है, देखिए यहां पर सपोज लेह है, जैसे कि अगर आप फ्लाइट के थ्रू जाओगे Ladakh में तो सबसे पहले आप लेह पे यहां पर लैंडिंग करोगे, तो यहां पर लेह से अगर आपको Pangong Tso Lake जाना है तो रोड के थ्रू जाना पड़ता है, ठीक है। लेकिन मेरा क्वेश्चन आपके लिए यह है कि जब आप लेह से Pangong Tso Lake जा रहे हो तो बीच में कौन सा एक इंपॉर्टेंट पास आता है, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पास है। इसको मैं आपको एक हिंट भी दे देता हूं। यहां पर आपने सुना होगा सीड बैंक के बारे में, ठीक है, सीड बैंक भी इसी पास पर स्थित है। तो बताइए मुझे कमेंट सेक्शन में कि ये कौन से पास की मैं आपसे बात कर रहा हूं। साथ ही में मैंने अपना भी पिक्चर्स डाला हुआ है। मैं जब Ladakh गया था तो आप देख सकते हो कि इस तरह का विंटर का टाइम था, जस्ट समर स्टार्ट होने वाला था, तो अभी भी क्या था, ये फ्रीज हो रहा था, ये जो लेक था ये पूरा फ्रीज था, ये अभी भी वाटर में कन्वर्ट नहीं हुआ था। और पीछे इस तरह के माउंटेन्स, जो बैरन माउंटेन्स जिसकी मैं आपसे बात कर रहा था, फिंगर्स जैसा क्रिएट हो जाता है, ठीक है, नकल जैसा, तो ये भी आप ध्यान रखिएगा, इस तरह की चीज़ें होती हैं। और राइट साइड में भी नीचे ये जो आप फ्रीजिंग पूरा वाटर देख रहे हो बॉडी, इस तरह का काफ़ी ब्यूटीफुल नज़ारा होता है पूरा ये। तो I hope कि ये पूरे वीडियो में आपको कुछ जानने को मिला होगा कि india china conflict जो है Pangong Tso Lake में ये किस तरह से इतना ज्यादा इंपॉर्टेंस है। यहां पर अगर आप मेरा थाउजेंड एमसीक्यू इकोनॉमी का Static कोर्स जानना चाहते हो, पढ़ना चाहते हो, मेरे से इकोनॉमी पढ़ना चाहते हो, आप ये ज्वाइन कर सकते हैं only on StudyIQ app. आपको पता है कि मेरा डेली UPSC एमसीक्यू कोर्स भी चलता है।
किसी भी और इंक्वायरी के लिए आप मुझसे डायरेक्टली इंस्टाग्राम पर भी जुड़ सकते हैं। यहाँ पर भी मैं डेली एक एमसीक्यू डालता हूँ, यहाँ पर आप जाकर प्ले कर सकते हो। यहाँ पर मेरे वीडियो की प्लेलिस्ट भी आपको मिल जाएगी। मिलता हूँ आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.